कि इस हद तक कोहराम है सर्वे को लेकर कि अब सरकार बैकफुट पर आ रही है। मुझे लगता है कि मुख्यमंत्री के स्तर पर भाजपा इसको चलते कहिए दबाव भी बनाएगी, नहीं तो तो डूबने वाला है। ये बात सही है कि सर्वे के संदर्भ में अब गवर्नमेंट को बैकफुट पर आने की नौबत आ गई। जो काम नहीं हुआ आज़ाद भारत में nitish kumar कम करके इतिहास पुरुष बनने जा रहे हैं, लेकिन ये कहीं इतिहास के पन्ना में खुद चले जाएं। इसमें बासठ परसेंट लोग के पास ही ज़मीन का कागज़ है, अड़तीस परसेंट तो ऐसे लोग हैं जो ज़मीन के मालिक हैं माने वास्तविक रूप से, लेकिन कागज़ नहीं है उनके पास। क्या आपने देखा ना नवादा में अभी एक दलित बस्ती पर हमला हो गया, अस्सी घर जला दिए गए, ये उसी भूमिवाद का ये प्रतिफल था। आम आदमी परेशान है और काम कराने के लिए उसको बिना रिश्वत दिए उसका काम कहाँ हो रहा है। अपनी रसीद आप कटवाने जाएंगे अपडेट, तभी वहाँ पैसा मांगता है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं rad news. मैं हूं योगेश चक्रवर्ती। बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar ऐतिहासिक फैसलों के लिए जाने जाते हैं। उन्होंने बिहार के हित में कई ऐसे फैसले लिए जिसने बिहार की तस्वीर और तकदीर बदल दी। उन्हीं में से एक है भूमि सर्वे का फैसला। लेकिन ये फैसला अब आम जनता के गले की फांस बन गई है। आम जनता को न तो निगलते बन रहा है और ना ही उगलते बन रहा है, और एक अजब कसम कस में है कि आखिर करे तो करे क्या। लेकिन समय रहते लगता है CM Nitish ने जनता की नब्ज टटोल ली है और कहा जा रहा है कि जल्द ही इस पर स्टे लग जाएगा और फिर बाद में भूमि सर्वे का काम बंद भी हो सकता है। हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार अरुण पांडे जी हैं। आइए इनसे समझते हैं कि भूमि सर्वे किस तरह आम जनता के लिए गले का फांस बना और क्यों मुख्यमंत्री nitish kumar को सर्वे का काम बंद करने के फैसले लेने पड़ रहे हैं। हालांकि अभी तक इसकी आधिकारिक पुष्टि नहीं हुई है। सर
देखिए, आपने जो प्रारंभिक चर्चा में बात कही है, अभी तो जनता के लिए तो परेशानी का ऐसा सबब बना हुआ है कि पूरे बिहार में कोहराम मचा हुआ है। अभी सच ही आपने कहा कि जनता की परेशानी जो कोहराम है, सरकार के लिए भी गले की हड्डी बन गई है। कोई भी सरकार एक दल की सरकार होती है और सत्तारूढ़ सत्ता पार्टी में जो होती है उसको चिंता होती है जनता की, जनता के मूड का। ठीक ही कहा आपने कि उसके बाद ये काम जो है अभी सौ साल के बाद भी, सवा सौ साल के बाद इस सर्वे का काम बिहार में शुरू हुआ था। तो nitish kumar का ध्येय उद्देश्य तो अच्छा था कि चलिए बिहार में ये सिक्सटी परसेंट भूमि विवाद के ही कारण इस समस्या है, हत्या और सब कुछ होती है, तो इसको सलटाने के लिए nitish kumar का जब चुनाव का साल आया है, अब वो बोलिए कि अठारह उन्नीस साल से चीफ मिनिस्टर हैं, जो मांझी का कार्यकाल को माइनस कीजिए उसको तो कुछ घटता है। और उसमें इन्होंने कहा कि भाई हम सर्वे का काम कराएंगे। जनता की परेशानी की तो आपने चर्चा कर दी। अभी साझा सरकार है, nitish kumar तो ऐतिहासिक फैसले के लिए जाने जाते हैं, आज जो फैसला लेते हैं उसमें बहुत दृढ़ता से कायम भी रहते हैं। आपके सामने उदाहरण है शराबबंदी, कि शराबबंदी को लेकर कितना if but है।
जी जी,
शराबबंदी है और शराब की होम डिलीवरी है। चलिए एक अलग विषय है, आप तो आज उससे भी ज़्यादा महत्वपूर्ण विषय पर आपने चर्चा छेड़ी है कि इस हद तक कोहराम है सर्वे को लेकर कि अब सरकार बैकफुट पर आ रही है। और आधिकारिक घोषणा भले नहीं हुए, लेकिन ये लगभग तय है जो बात आप बोल रहे हैं। देखिए, राजस्व भूमि सुधार भाजपा के जिम्मे का विभाग है। अभी भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दिलीप जायसवाल उस विभाग के मंत्री हैं और डिप्टी चीफ मिनिस्टर हैं सम्राट चौधरी, दो चीफ डिप्टी चीफ मिनिस्टर हैं। तो बिहार में जितना कोहराम मचा हुआ है तो इसको लेकर के सम्राट चौधरी ने एड्रेस किया जनता के उस दर्द को और कहा कि जो समस्या दिख रही है तो इसी को देखकर उन्होंने कहा कि भाई कोई समय सीमा इसके लिए तय नहीं है, सर्वे का काम तो हम कर रहे हैं, ज़रूर चल रहा है और इस शिकायत लोगों की परेशानी हो रही है, तो ये कहीं ना कहीं लोगों को तनाव से थोड़ा घटाने के लिए परेशानी जिस हद तक दिख रही थी, सम्राट चौधरी ने बयान दिया कि इसकी समय सीमा तय नहीं है। और दूसरी ओर मुख्यमंत्री nitish kumar ने पहले ही इसकी समय सीमा तय कर रखी है कि जुलाई 25 तक इसको हम लोग चुनाव में जाने के पहले पूरा कर लेंगे। अब पूरा प्रशासनिक महकमा इसी मुख्यमंत्री के निर्देश के अनुरूप कार्रवाई में लगा हुआ है। दस हज़ार से अधिक संविदा पर कर्मचारी और अमीन आदि बहाल किए गए और सभी बिहार के सभी पाँच सौ चौंतीस अंचल हैं, उस सब जगह सर्वे का कैंप ऑफिस खुला है उसी परिसर में, और वहाँ सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी, अन्य कर्मचारी वहाँ सब लोग तैनात हो गए हैं। अभी सर्वे का जो अभी अगस्त महीने से एक अभियान सा ये शुरू हुआ मिशन मोड में, तो पूरे बिहार में ग्राम सभा, सब जगह सरकार जितना कर्मचारी है सबको सबका कॉन्टैक्ट नंबर, सब कोई काम वीडियोग्राफी सब कुछ करवा रही है अभी। लेकिन दो प्रमुख कागज़ मांगे गए लोगों से कि भाई आप खतियान का कागज़ दीजिए, आपके पास रसीद है तो उसका कागज़ दीजिए, आप मकान ज़मीन का मालिक बने हैं उसका क्या आधार है उसको वो सब दीजिए। यहीं पर झंझट शुरू हो गया। और अभी राजस्व भूमि सुधार मंत्री दिलीप जायसवाल ने एक बयान दिया, अभी तथ्य उजागर किया कि भाई देखिए अभी तक जो हम लोगों को जानकारी मिली है उसमें बासठ परसेंट लोग के पास ही ज़मीन का कागज़ है, अड़तीस परसेंट तो ऐसे लोग हैं जो ज़मीन के मालिक हैं माने वास्तविक रूप से, लेकिन कागज़ नहीं है उनके पास। अब बता बताइए सर्वे कैसे होगा?
तो ये तो कहीं एक दिन में मामला सलटने वाला नहीं है और सरकार ने समय सीमा तय कर दी। अब ये सब कुछ को तथ्य में देख करके और आजकल में ये फैसला जो राजस्व भूमि सुधार ने बात कही है दिलीप जायसवाल ने, उसमें है कि दिसंबर तक टाइम देने वाले हैं ये लोगों को, रैयतों को, कि जो कागज़ मांगा जा रहा है, जो आप तो ऑफलाइन भी देना है या ऑनलाइन करना है, तो आपको तीन महीना का समय मिलेगा। लेकिन इस सर्वे का काम शुरू जब करने की बात हुई ना, तो पूरे बिहार में घर घर में विवाद, और वो वंशावली तैयार करने को लेकर कागज़ को फिर किसी एक परिवार में ही कोई एक भाई के पास कागज़ है, दूसरा देने के लिए तैयार नहीं है। कई तरह इस तरह का विवाद सुनने को मिल रहा है। और हाँ, और कई हिंसा की घटना हो गई, आपने देखा ना नवादा में अभी एक दलित बस्ती पर हमला हो गया, अस्सी घर जला दिए गए।
नवादा में सर इतनी बड़ी घटना हो गई।
ये उसी भूमिवाद का ये प्रतिफल था। और यही नहीं, कई जगह अभी हिंसा की घटना हुई, इस तरह का झगड़ा झंझट आए दिन रोज़ सूचना मिल रही है। तो सम्राट चौधरी जो उप मुख्यमंत्री हैं, उन्हें तो कहा कि कोई समय सीमा तय नहीं है। तो अब उसी आलोक में एक आदेश इसीलिए कि अब विभाग तो है राजस्व भूमि सुधार बीजेपी के जिम्मे, ठीक है, अंततः मुख्यमंत्री की सहमति अनुमति होगी। जो बात है, जब सरकार को ये समझ है, ये बात सही है कि सर्वे के संदर्भ में अब गवर्नमेंट को बैकफुट पर आने की नौबत आ गई, इसलिए कि अभी तो तीन महीना आप समय देंगे। लेकिन सरकार में बैठे एक वरिष्ठ नेता ने हमें जानकारी दी, कल उनसे लंबी बातचीत हो रही थी, जो भाजपा से ही जुड़े नेता हैं, और उन्होंने कहा कि भाई ये सर्वे को लेकर जो झंझट सामने आया है, चुनाव साल में भला बताइए, हमारा राजस्व भूमि सुधार विभाग का महकमा ही दुरुस्त नहीं है, उसकी शिकायत तो पहले से रही अंचल कार्यालयों का, और लाखों की संख्या में अभी ऑनलाइन व्यवस्था जब से लागू हो गई, म्यूटेशन का मामला लंबित है, उसके परिमार्जन के मामला लंबित है, और उस सबको दुरुस्त करने में ही सालों लग सकते हैं। तो पहले तो ये काम न शुरू होना चाहिए, जिसका कागज़ है उसके नाम से रसीद कटे, म्यूटेशन फाइनल हो, वहाँ अलग विवाद होता है। यही काम हम नहीं करेंगे और उसके बाद तब फिर जो सर्वे होगा कैसे। तो फिलहाल तो हम लोग तीन महीना का समय अभी देंगे, एक आदेश विभाग आजकल में निकालने वाला है, लेकिन इसको सर्वे हम लोग बंद करेंगे। यह स्पष्ट तौर पर उनका ये खुलासा किया है। अब मुझे लगता है कि मुख्यमंत्री के स्तर पर भाजपा इसको चलते कहिए दबाव भी बनाएगी, नहीं तो तो डूबने वाला है सत्ता के इसी सर्वे के चक्कर में आंध्रा में और तेलंगाना की सरकार इसी चक्कर में चली गई।
मतलब सर आप ये कह रहे हैं कि अगर सर्वे जारी रहा तो बिहार में विधानसभा के चुनाव में जो मौजूदा सत्तारूढ़ दल है उसका सफाया हो जाएगा।
हाँ हाँ, ये, ये कोई सबक लेना होगा। जो काम तो जो तेलंगाना में हुआ, आंध्रा में हुआ, जनता इस हद तक परेशान, एक एक जो आप भूमि विवाद का समस्या सुलझाने के लिए सर्वे कराने की काम किए हैं। और इस सर्वे को लेकर ही जिस ढंग से अभी माहौल बन गया है पूरे बिहार में, तो अंततः उसका प्रतिफल क्या होगा?
जनता में क्षोभ आक्रोश है, वो अभी आप देख लीजिए ना। ऊर्जा विभाग एक अलग है कि घर घर में दो करोड़ बिजली उपभोक्ता हैं, वहाँ स्मार्ट प्रीपेड मीटर लगवाना है। अब वहाँ कह रहे हैं कि पचास लाख घरों में लग गया है और वहाँ पुलिस के बल पर पूरा वो कहिए कानून व्यवस्था की समस्या वहाँ भी हो गई है। और ये एक अलग है ये सर्वे वाला। तो पिछले दो साल से सब चल रहा था, तो सारे डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को, एसपी को सरकार ने चिट्ठी लिखी है कि सर्वे में काम में जो लोग लगाए गए हैं वो सारा कर्मचारी अधिकारी का।
ए, एक बड़ा सवाल ये इस सर्वे के दौरान भ्रष्टाचार का भी सामने आ रहा है कि जो कर्मचारी हैं, जो सीईओ हैं, उनके स्तर पे आ, मतलब इस कदर भ्रष्टाचार है कि लोग त्राहिमाम कर रहे हैं। नीतीश जी की सरकार सुशासन बाबू कहलाती है, आखिर क्या इन लोग में सचमुच शासन का खौफ नहीं है जो इस तरह से भ्रष्टाचार करने में लगे हैं?
देखिए ना, ये जीरो टॉलरेंस जो है ये जुमला से होगा कि सरकार कहती है कि जीरो टॉलरेंस है, ये बात किसी से छिपी है। मंत्री का बयान आता रहा है, राजस्व भूमि सुधार का बयान मंत्री का आता रहा है पिछले दिनों कि उनका जो नीचे स्तर का अंचल कार्यालय में जो आम शिकायत है कि कर्मचारी इवन अपनी रसीद आप कटवाने जाएंगे अपडेट तभी वहाँ पैसा मांगता है। अंचल कार्यालय में कोई काम बिना पैसे का कुछ होता ही नहीं है और दलाल वहाँ सब, अभी पूरा सर्वे का काम शुरू हुआ है, यही हो रहा है। आपने देखा अभी कैमूर में वहाँ के बक्सर के सांसद ने बाजाबता इस पर खुलेआम बात की और वहाँ का एक अंचल का प्रधान लिपिक पकड़ा गया इसी पैसा लेते देते। ये तो एक सामने कह रहे हैं, कोई ऑफिस ऐसा नहीं अछूता है, ये काम खुलेआम अब हो रहा है, बिना पैसे का कोई कॉमन आदमी को सुनने वाला नहीं है। कोई सोसाइटी में जो प्रभावशाली व्यक्ति है वो तो अब सर्किल अफसर के यहाँ बैठ करके और वहीं कुछ काम करा सकता है। कॉमन आदमी की बात है, बोलिए ना, अभी पच्चीस छब्बीस लाख उसमें अभी आवेदन आए हैं अभी तक। अब उसका सबका अभी कोई ऑनलाइन आया है, ऑफलाइन आया है, उस सब की समीक्षा होना अभी तो लोग दे ही रहे हैं अभी। ये सारी परेशानी को लेकर भ्रष्टाचार तो जो है यहाँ अभी जो मैंने आप ये जुमला अब हो गया है। लोकायुक्त जैसी संस्था तो यहाँ अभी कहिए कि वो डिफंक्ट पड़ी है। तो भ्रष्टाचार के लिए जब किसी के अधिकारी के यहाँ कोई छापा मारिए, कर्मचारी के यहाँ, कहाँ भ्रष्टाचार, कोई कोई भय है क्या? इस कोई भय नहीं है इसका। आम आदमी परेशान है और काम कराने के लिए उसको बिना रिश्वत दिए उसका काम कहाँ हो रहा है। इसलिए आपने ठीक ही कहा कि खासकर राजस्व भूमि सुधार का जो महकमा है ये तो आकंठ भ्रष्टाचार में डूबा ही पहले से ही ये चर्चा रही है, कैसे इसे मुक्ति मिले।
सर, लेकिन ये भी ये भी है बात कि अगर सरकार हाथ खींच लेती है भूमि सर्वे से, और सिर्फ इसलिए हाथ खींच लेती है कि उसकी सत्ता चली जाएगी, तो फिर आगे तो जो विवाद है भूमि को लेकर के, जो हत्याएं हो रही है, वो तो बरकरार ही रहेगा।
नहीं, देखिए, इसके लिए पूरी जो एक बात कहते हैं, मैंने पहले ही कहा, मुख्यमंत्री के ध्येय उद्देश्य पर तो सवाल नहीं उठाया जा सकता है, मंशा भी अच्छी है, समय चाहिए ना, आप होमवर्क कीजिए, अपने पूरे सिस्टम को पारदर्शी बनाइए और उसको प्रोएक्टिव बनाइए। आखिर जनता के हित में इतना बार आपने ठीक ही कहा, काम बहुत अच्छा हो रहा है और तरीका जो है वो दुरुस्त नहीं है, तभी ना परेशानी हो रही है। विरोध सर्वे का नहीं हो, विरोध सर्वे में जो सब तौर तरीका अपनाए गए हैं, जो कागज़ मांगा गया है, समय नहीं है, इसके चलते ना मारामारी है। आप अलग है, भ्रष्टाचार का एक अलग मामला है, तो इसको कौन ठीक करेगा? प्रशासनिक महकमे में भ्रष्टाचार की आम शिकायत को कौन दुरुस्त करेगा? सरकार ही ना करेगी, दृढ़ता रखनी होगी कि बिना पैसे दिए कोई काम भी हो जाए, इसके लिए इसको सुनिश्चित आम लोग करेंगे। आम लोग तो परेशान हैं। तो मैं ये कह रहा हूँ कि काम तो कराइए आप, लेकिन इसके लिए पर्याप्त समय दीजिए। ये काम जब आप शुरू किए हैं दृढ़ता से, इसके लिए साल दो साल समय लगे। आप चुनाव के वादे कीजिए ना। अब कहाँ है कि ये सत्ता चली जाएगी तो कोई कहेगा कि ऐसा काम कीजिए जिससे आपकी सत्ता चली जाए। आप अच्छा काम किए हैं तो कीजिए, लेकिन ये चुनाव के साल में, इस बचे साल भर में ये काम जब होना नहीं है तो फिर इसको क्यों शुरू कर रहे हैं? ये सवाल इसका है। देखिए, आपकी पूरा होमवर्क नहीं हुआ है।
जी जी
ये सब काम जो अभी हो रहा है कि सर्वे शुरू करना है तो संविदा पर अमीन बहाल कर दो। बल्कि सामान्य दिन में एक एक अंचल में वो पाँच छः कोई सरकारी अमीन नहीं मिलता था, नहीं था।
बिल्कुल बिल्कुल
सीओ का पोस्ट तो दो दो तीन तीन अंचल के सीओ हुआ करते थे। इधर सुधार हुआ है दो तीन साल से, नहीं तो जब प्रशासनिक सेवा के अधिकारी अंचलाधिकारी होते थे तो हर अंचल में सीओ नहीं होता था। वीडियो सीओ है, कहीं सीओ वीडियो है। भी कोई इस तरह का जो सिस्टम आप किए हैं, एक दिन की ये बिगड़ी हालत का ये कारण है कि आपका जो राजस्व भूमि सुधार का जो महकमा है, इतना महत्वपूर्ण विभाग है, इस पर कब उस हिसाब से ध्यान दिया गया। काम तो आप बहुत बहुत सही किया आपने कि चलिए इसको सौ सवा सौ साल का विवाद है, जो काम नहीं हुआ आज़ाद भारत में, nitish kumar कम करके इतिहास पुरुष बनने जा रहे हैं, लेकिन ये कहीं इतिहास के पन्ना में खुद चले जाएंगे तो ये क्या इसको कहिएगा।
बिल्कुल तो तो बिल्कुल CM Nitish ने भूमि सुधार के लिए सर्वे कराने का फैसला कर एक ऐतिहासिक कदम उठाया था, लेकिन उससे पहले उन्हें अपने जीरो टॉलरेंस की पॉलिसी को दुरुस्त करना होगा, उसे सच साबित करके दिखाना होगा, तभी भूमि सर्वे का काम कामयाब हो पाएगा। फिलहाल इतना ही। आप हमें फेसबुक पर फॉलो करें, यूट्यूब पर subscribe करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स कर अपना महत्वपूर्ण विचार और सुझाव जरूर दें। धन्यवाद।